वयलकूम वयलकूम रूबी के किचन में वयलकूम मेरे प्यारी प्यार विवर刚bera प्यार भरा सलाम आज हम बड़ा मजेदार सा बड़ा आसान बचों के लिए जैली का मीठा बनाते वो भी मेरे स्टाइल में तो चले स्टाइट करते हैं अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो लाल सब्सक्राइब कर बटन दबाएं बराबर पर ये बैल का जो आइकॉन है इसको दबाने से आपको मेरी रेसिपी सबसे पहले फ्री में देखने मिलेगी वीडियो अच्छी लगे थम्स अप देए चले सबसे पहले जैली जमाते हैं जब मैंने फालूदा बनाया था बहतरीन सा लोगों को इतना पसंद आया था लेकिन उसमें अक्सर लोगों ने कहा था आपने जैली जमाना नहीं बताया तो चले मैं फालूदे का लिंक यहां देत टेढ़े कप पानी डाल देते है यह गया 1.5 कप पानी और इसमें भी 1.5 कप पानी वैसे आम हालात में जो 3 oz का पकेट लेक्जेली का उसमें पीछे डेरिक्शन होता है कि दो कफ हमें पानी लेना है। लेकिन यह जो डिजर्ट है इसमें हमें जैली जो है वो थोड़ी फोर्म चाहिए है। इसलिए हमने डिर्डर कप लिया है। अब यह थोड़ा बॉil होता है तो हम इसका वीट करते है। देखे पानी कितने अच्छे से उबल गया है तो अब इसमें हम डालते हैं रेड वाली जेली इसमें आप स्ट्रावरी या चेरी दोनों ले सकते हैं आपकी मर्जी है चले ये डाल रहते हैं स्टेंडर्ड पैकेट ही है तीन आउंस वाला अच्छा जो लोग अमेरिका और कैनेडा वगरह में रहते हैं वह अक्सर पूछते हैं कि हलाल जेली जो है वह कहां से मिलती है तो जो भी आपके खरीब जो डेसी स्टोर होता है इंडियन पाकिस्तानी वहां से बड़े आसानी से मिल जाती है डिफेंट ब्रेंड के मिल जाती है आप अपनी मर्जी से कोई भी फ्लेवर ले सकते हैं चले इसमें डाल देते हैं घ्रीन वाली इसको भी हिला लेते हैं देखा कैसे वाइग वाइट लग लग ना लगी थी और जो पिक कर सकते ये ये राद जो चालर बड़ा सा है इसलिए मैंने यह पिक किया आपको जो अच्छा लगता ले सकते हैं आप चले यह तो बड़े अच्छे सोबल गई है इसका चूला हम बन करते हैं और इसको हिला के कब बन करते हैं कि अच्छे सर्ट जॉल्व हो गई हो और इसके बाद आप किसी भी कंटेनर में जमा सकते हैं को भी शीशे का हो नहीं प्लास्टिक जो फिल्वा बदाश्ट कर सकता हो यह तो बड़े आच्छे से डिजॉल्व हो गई है तो आप इसको हम डाल देते हैं तब देते हैं चले बस इसको अगर आप चाहे तो बाहर ही टाइम है तो बाहर भी साइट हो जाएगी जल्दी है तो फ्रिज में रख दें और उससे भी जल्दी है तो फ्रीजर में रख दें लेकिन अभी मैं इसको आउंटर पर ढूम तो फ्रिज में रख दूँगी तो चले पर मिलते हैं आप से इसके जमने के बाद देखे फोडी फोडी फायमेंट्स हो गई है और हमाई जैली जो है बड़ी अच्छी सी जम गई है तो चले आप हम इसके पीसिस करते है और क्यूब्स होंगे उसमें होगी यह तना खुबसूरत लगता है डिजर्ट और मैं बताऊं में चीज क्या है इस डिजर्ट की बच्चों को बड़ा अच्छा लगता है कलरफुल है तो और दूसरी है कि आप पार्टी बगरा के लिए बगरा के लिए आप बनाएंगे तो कि कितनी खुश-खुश है सेम इसको भी कर लेते हैं कि चले अब इसको हम जरा साइड पर रखते हैं दोनों जली इसको और जट पट जबर सा एक कस्टर्ड बनाएंगे जो पकाना भी नहीं और जट पट बनेगा तो देखे कोई भी ग्राइंडर ना हो तो भी हाथ से भी किया जा सकता है यह बड़ा इजी है वो जो एक बीटर होटार वेले आप तो देक्यों हमारे पास यहां आथक अ यह अड़ा-ख़ ग्समय है अगर अगर कंडकन समींकर आपने मेरी ylation कि नहीं देखिए तो आप लोग में बनाएगा और अगर रेदी मेः लिक हम बनाता नहीं और अगर कुछ भी नहीं मिल सक्रा है तब आप शक भी डाल सकते हैं इसकी जगह लेकिन कंडेंस मिल्क डालेंगे तो थोड़ा सा क्या फ्लेवर जादा अच्छा लगेगा लेकिन डाली जा सकती शकर भी अगर अवेलेबल नहीं है तो चले यह डाल दिया अब इसमें हम डालेंगे आदा कप इवापरेटेड मिल्क उसकी चला गया इसमें है और यहां हमारे पास देखे कोडर कप क्रीम है यह आप इसकी जगह कोडर कप मलाई डाल सकते हैं और यह चाहे तो अध़कप भी डाल दें अगर दूर दूर डाल रहें तो तो देखा कितना सिंपल है तो बस इसको हिला लेंगे थोड़ा सा अगर यह तो आप खुद से इस तरह से हिलाल हो जाएगा अच्छा अब इसमें जाएगा जेलिटिन पाउडर जेलिटिन पाउडर यह देखे अगर बहुत सारे लोग जाने उससे किसी भी चाहिए सेट करने में काम आता है और उसका कोई फ्लेवर नहीं होता है उसका में काम होता है है उसमें भी होता है तो यह देखे हलाल भी मिलता है अगर आप कैनेडा या अमेरिका की तरफ है तो यह ब्रैंड भी मिलता है अब आखी हर जगा बड़े इजी ली अविलेबल है तो यह हमने लिया है तीन टीस्पून तो यह तीन टीस्पून है यह हमाई पास आधा कप ग करम पानी में यह हम डाल देंगे तीन टीस्पून जेलेटिन पाउडर और इसको हिला लेंगे अबस अच्छे से डिजॉल्व हो जाना चाहिए यह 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 भी हो गया अब यह भी चला जाएगा इसमें अब अगर आप चमच से कर रहे हैं तो यह समझें आप यह अपने हिला लिया अच्छे से या विस्क कर लिया इसको कुछ गाड़ा वगरा नहीं करना है लेकिन मैं यह थोड़ा सा मेक्शोर कर रही हूं कि अच्छे से मिक्स हो जाएगा तब मैं निकाल लूँगी तो बस यह हो गया मिक्स हो गया अब देखे जिस भी आपको बरतन में जमाना हो वह ले सकते हैं और पता है बैस्ट क्या है बच्छों के लिए जो बड़े पार्टी वगर होती है उसके लिए इस तरह से हम डिस्पोजबल जो ग्लास लें और उसमें बनाएं तो बच्छों क क्या टूगो दे दिया या वहीं वो खा रहे हैं बचा ले गए गिराएंगे तो मसला नहीं खुबसूरत भी लगता है तो एक मैं आपको दिखाने के लिए इसमें जमाऊंगी और अब हम यह ले लेते हैं अपना जैलो यह हम ऐसे डिश में बना रहे हैं जो हम पीसिस करके लेकिन अगर आपको कोई बड़ा डिश में क्वांटिटी जादा बनानी है और डी मोल्ड भी करना है यहने उल्टा करके निकाल लेना है तब आप क्या करें यह मेरी वाली ग्रीस नहीं किये आप ग्रीस कर लें थोड़ा सा उसको स्प्रे कर दें ऑईल वगरह से अच्छे स तब आप उल्टा करके भी निकाल सकते हैं लेकिन इसमें मैं पीसे देखा लूंगी क्योंकि छोटी सी बना रही हूं तो अब क्या करेंगे सबसे पहले होडी सी ग्रीन जैली डाल देते हैं की में राव रर किसे ने ओर कोळ एक अख अब किलोड़ लेन ही मैं कॉशी अब रही कुछ पीसे प्रेंट में। आप कुछ रड़ वी डाल देंगे अर अगर आपने एक दो कलर और लिये हूं तो सब इसी तरह डाल दें ठोग थोड़े अच्छे लगाइग है अगर और वी लेंगे तो मैंने एक मेन कलर ले लिए ताकिया है कि इसका अच्छा लेकर आपको जितने कलर यूज करने आप कर सकते हैं इसमें भी डाल देते हैं और आप यह हम यह लिकविड डालेंगे अ अब थोड़ा सा यह हम डालेंगे हलका सा और इसी तरह इसमें भी डालेंगे और आप दोबारा जैली डालेंगे तो बिर्यानी की तरह हम तीन तहर लगाएंगे तीन मरतबा थोड़ा थोड़ा डालेंगे अब दोबारा डालते हैं अब दोबार डालेंगे अब यह डाल देंगे अब यह लास डाल देते हैं अब जो बचा है वह सब उपर डाल देंगे अब बच्चे भी इतने खुश हो जाते हैं यह देखके और गर्मियों में तो बड़ा मज़े का लगता है खासर से इफ्तार वगरा में तो इतना मज़े का लगता है यह चले बस देखा कुछ करना ही नहीं था डन हो गया और इसको फ्रिज में रख देंगे हमाया पस्तों तो जड़ा टाइम नहीं है तो दो धाई गंटे तक रख लेते हैं अगर आप ऊवरनाइट रखेंगे तो और रिजल्ट अच्छा हैगा वरना पाच्छे घंटे तो चले इसको फ्रिज में रखते हैं देखें डेड़ दो गंटे हो गया है और आप हम जाके देखते हैं कि कैसा लग रहा है वैसे तो ज्यादा ज्यादा टाइम लगेगा तो ज्यादा साइट होगा लेकिन अभी चू के टाइम नहीं है चलते है तो चले काटते हैं मैं तो बड़ी एक्साइटेड हूँ चले सबसे पहले तो हम इसकी साइड्स लूज कर लेंगे एक्जेक्ली ऐसे और अब हम इसमें से चार पीस निकालते हैं तो चले यह हो गया और अब हमें एक खतरनाक सा पीस निकालते हैं यह देखे हमने कितना अच्छा सा स्कुएर पीस निकाल लिया है अब इसी तरह से हम और भी निकाल लेते हैं तो देखा कैसे जटपड हमारा खतरनाक सा आई प्लीजिंग बिना मेहनत के डिजर्ट बन गया कुछ करना भी नहीं पड़ा सिर्फ यह के सैट होने के लिए थोड़ा टाइम दिना है अब मेरे पस इतना टाइम नहीं था तो मैंने जितना दिया उस हिसाब से यह आपके पास है और आप जादा रखेंगे तो बहुत अच्छा सा सैट हो जाएगा लेकिन मज़े का दोनों सूर्टों में लेगेगा लेकिन वो फ़म जादा हो जाएगा तो चले आप मैं ट्राइ करती हो और आपनों को बताती हूं कि लग कैसा रहा है कैसा जिगल हो रहा है माउथ मेल्टिंग है दोनों अलग अलग जैडी के फ्लेवर्स भी बढ़े अच्छे लग रहे है अतना क्रीमी क्या सवाल नहीं पता होता और कितना प्रिजंटेबल देखें बचे खुश हो जाएंगे हुआ है है बहुत खतानाक है पाटी इसके लिए बच्छों के लिए और रमजानों के लिए बेस्ट है इतना हलका फुलका है मज़ेदार है मेहनत करनी नहीं है थंड़क हो जाती है और अगर आपको जैसे डिश उल्टी कर दे नहीं है और ऐसा खुबसूरत बनाना है कि फिर काट के पीसे निकाले तो बस यह याद रखें कि वह और रीज कर दें और फिर यह जैली डाले फिर दूद डाले इसी तरह से कंटीनियू रखें ताकि फिर साइट से किनारे यू लूज करेंगे और उल्टा कर देंगे वह उसका एक अलग है चले जल्दी जाएं बनाएं खुब मजे करें धावाल मचाएं बड़े पाटी में बनाएं चलती हूं दूआओं में याद रखिए का इंशाला फिर लॉट क्या होंगी इसी तरह की रंगा रंग रंग रैसेपी के साथ और मीठी मीठी लव यू और बाय लाहाफि कि लगाफिछ पाटी यूट और झालाँ झाला बड़े लूट खुछ के लाहाफि उट्डाप गज़े ऐस्ट रंख यू पी।